चलिए एक और नई बच्ची से मिलते हैं, RINKI RAGHUWANSHI, जिनकी ऑल इंडिया 720 रैंक है और इनको एनआईटी पटना अलॉट हुआ है। और रिंकी ने फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव करी है। रिंकी क्लासरूम स्टूडेंट है। तो रिंकी, सबसे पहले आपको इस रैंक और एनआईटी पटना के लिए बधाई, ये ट्रॉफी जिसके आप हकदार हैं।
Thank you so much sir. Thank you so much sir.
और रिंकी ने के बारे में मैं बताऊंगा कि रिंकी ने बहुत लेट ये प्लान किया था। उसने जनवरी में प्लान किया कि मुझे NIMCET की तैयारी करनी है, फिर क्लासरूम ज्वाइन किया, जुलाई में पेपर का भी टाइम था और उस बीच में भी इतनी अच्छी रैंक थी। तो रिंकी देखिए, क्या आपने फाइनल में प्लान किया, फिर आपने ज्वाइन लेट किया, और ओवरऑल आपने कब ये सोचा कि मुझे NIMCET करना है, क्या आपकी सक्सेस जर्नी में जाऊंगा, आप जरूर बताएं, क्योंकि जो बच्चे फाइनल ईयर में होते हैं कई बार वो डिसीजन लेने में टाइम लगा देते हैं, कहीं ना कहीं ऐसा आपके साथ भी हुआ, तो आपका अपना क्या एक्सपीरियंस है जरूर बताइए।
Yes sir. Uh, मेरा नाम RINKI RAGHUWANSHI है, मैं भोपाल से ही हूँ और uh, मैं सत्य साई कॉलेज से ग्रेजुएशन किया है। जनवरी में ही वीडियो देखा था सर का, तभी डिसाइड किया था कि जनवरी में अब मुझे करना ही है, पर फिर थोड़ा सा लगा कि फाइनल ईयर के साथ हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, मुझे ड्रॉप लेकर के करना चाहिए। तो एक मन था कि ड्रॉप लेकर कर लेती हूँ, पर नहीं, टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना चाहिए। जिस दिन आपने सोच लिया है कि करना है, बस उसी दिन से प्रिपरेशन में लग जाओ बिल्कुल। और फाइनल भी, फाइनल ईयर के बीच में एग्ज़ाम्स आए, प्रैक्टिकल आया, मेरा बी एस सी सी एस था और साथ में एन सी सी का भी एग्ज़ाम आया था। तो पर सारा हो जाता है, मैंने बुक भी सॉल्व नहीं की है। कोई सर का मटेरियल बहुत अच्छा रहता है, टेस्ट एक भी, एक भी टेस्ट नहीं छोड़ना है, सारे के सारे टेस्ट देने हैं, एक भी टेस्ट नहीं छोड़ा है। धीरे धीरे बीच में डिमोटिवेशन लगता है कि मतलब अब नहीं हो पाएगा, छोड़ देना चाहिए क्या, गिव अप तो बिल्कुल करना नहीं है। एक बार डिसाइड कर लिया पक्का होगा। और साथ में ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पढ़ाई करना है, पढ़ाई करो, पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ाई करो, पर साथ में बीच में मेडिटेशन भी करो, क्योंकि वो चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं कहीं ना कहीं। मेडिटेशन करो और एक्सरसाइज के लिए आधा घंटा तो मैंडेटरी है, इसके साथ मतलब हेल्थ वरना ख़राब हो जाएगी। तो बहुत अच्छे से पढ़ाई करो और जितना सर बता रहे हैं ना, सिर्फ और सिर्फ उतना कर लो, काफ़ी है। क्लासेस बिल्कुल मत छोड़ो और मतलब एक साल जितना भी टाइम है उसके लिए सब सेक्रीफाइस कर दो, ना शादी ना बर्थडे। मैं अपने फेयरवेल में भी नहीं गई थी क्योंकि मुझे कोचिंग आना था। मेरा ये था कि मुझे एनआईटी का फेयरवेल चाहिए, मुझे कॉलेज का फेयरवेल नहीं चाहिए। तो अगर आप सोच रहे हो बहुत अच्छा करोगे, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा सबका।
देखिए रिंकी ने काफी अच्छी बातें बोली, आप थोड़ा सा समझिएगा। जैसे इसने जब जनवरी में ज्वाइन किया था तो थोड़ा मन में ज्वाइन करने के पहले भी कंफ्यूजन था कि मैं ज्वाइन करूं कि नहीं करूं, पर जनवरी में यूट्यूब पे वीडियो देख के मन बनाया।
फिर जब क्लासरूम ज्वाइन कर लिया तो एक मन में डिसीजन ले लिया कि नहीं चलो इस साल हम करते हैं। मैं हमेशा बोलता हूं बच्चों को कि अगर टाइम कम है और हम ये सोचते हैं कि ड्रॉप लेके पढ़ना है, तो मैं बोलता हूं कि ठीक है, फिर तो और ज्यादा जरूरी है कि आप तुरंत उसी दिन से पढ़ने लगो। क्योंकि अगर हमने मान लो आप सोचते हो, सोचो कि अगर आप ड्रॉप लेके ही स्टार्ट करते तो आप next ईयर देते, और मान लो नेक्स्ट ईयर रैंक नहीं आती तो एक ड्रॉप लेते, पर अगर आज आपने दिया और आज आपको एनआईटी पटना मिला, मान लो नहीं मिलता तो आप ड्रॉप लेते तो आप जीरो पे नहीं होते।
Yes sir. Yes sir.
तो मैं हर एक बच्चे को जो ये सेशन सुन रहा है बोलना चाहूंगा कि अगर आपने ठान लिया कि करना है, फिर जिस दिन भी सोचा हो कितना टाइम बचा है ये सोचने की जगह, या मैं अच्छे से पढ़ूंगा छह महीने बाद ये सोचने की जगह, इस बचे हुए टाइम को यूटिलाइज करो, इमीडिएटली एक्शन लो। नहीं होगा तो जो मन बनाया वो तो करना ही है, पर ये जो मेहनत है ये आपको पूरी तरह से गाइड कर देती है कि नेक्स्ट ईयर मुझे क्या करना है, और अगर आपकी अच्छी मेहनत हुई तो हो सकता है नेक्स्ट ईयर तक जाना ना पड़े। तो रिंकी यही आपकी सबसे बड़ी उपलब्धि रही कि आपने ये सोच लिया कि चलो आने के बाद करते तो हैं।
Yes sir.
अगर आप सोचो नहीं आते या ज्वाइन ही नहीं करते और पूरा मन ड्रॉप का ही बनाए रखते तो होता यह कि ये हंड्रेड परसेंट तय था कि आपको ड्रॉप लेना पड़ता।
Yes sir.
पर आपने ज्वाइन किया, और देखो हर साल मैं कहता हूं कई बच्चों को नहीं हो पाता है, वो ड्रॉप लेते भी पर वो जीरो पे नहीं होते।
Hmm.
तो बहुत अच्छी बात है, एनआईटी पटना में इस बार फर्स्ट एमसीए हो रहा है, और आप वहां के जब भी आप जाओगे तो आप सबसे पहले बच्चे होगे, मतलब पहले बैच के, और आगे जब आपके जूनियर्स आते जाएंगे तो आप हमेशा फर्स्ट लिस्ट में आओगे या फर्स्ट में।
Yes sir. Yes sir.
तो ऐसे ही वहां पर भी अच्छा परफॉर्म करो, और जो ठाना है उसको कभी पीछे मत हटना। आपने एनसीसी लिया हुआ, आपका आगे डिफेंस में जाने का भी मन है, तो एनसीसी के बाद या ग्रेजुएशन के बाद डायरेक्ट टेक्निकल एंट्री होती है, उसको भी ट्राई करना। अगर आपका एक मन में है कि डिफेंस में जाना है तो उसके लिए भी मेरी तरफ से आपको ढेर सारी, अभी से मैं बेस्ट ऑफ लक बोलूंगा, उसके लिए भी कोशिश करिए और साथ में एनआईटी पटना में भी बेस्ट परफॉर्म करिए।
Thank you so much sir.
और कोई मैसेज आपका और अपने जूनियर्स के लिए हो तो कुछ बोलना चाहो तो जरूर बोलो आप।
Thank you sir. और मैं यही बोलना चाहूँगी कि करो सब लोग बहुत अच्छे से, एक दिन का भी वेस्ट मत करो। और मतलब जैसे अगर कोई चैप्टर नहीं हुआ कंप्लीट, ठीक है, मेरा भी सिलेबस जो है काफ़ी लेट स्टार्ट हुआ था, अ, तो कोई चीज़ कंप्लीट नहीं हुई है तो फिर टेस्ट दो, टेस्ट के बेसिस पे सब होगा, उसके अकॉर्डिंग कवर होते जाएगा, आपको पता चलेंगे कि कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं कौन से नहीं हैं। तो टेस्ट दो, अच्छे से एनालिसिस करो और जो सर बोलते हैं सर की बातों को आंख बंद करके फॉलो करो, पक्का होगा, गारंटेड होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। All the best.
देखिए रिंकी ने, रिंकी ने देखिए कितनी अच्छी बात बोली। कई बच्चे इस बात को लेके कंफ्यूज होते हैं कि बहुत सारी गाइड करना पड़ेगी या गाइड जब तक नहीं करेंगे या जब तक आठ दस गाइड नहीं करेंगे नहीं होगा। मैं हमेशा बोलता हूं जब लेट ज्वाइन करते हो आप या कम टाइम बचता है तो गाइड सॉल्व करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वालिटी ऑफ स्टडी। कम करके कंसेप्ट बना के ऐसे पढ़ो कि आपसे अपने आप गाइड सॉल्व होने लगे, और वही इस बच्ची ने भी किया। और आप लोगों को भी बोलूंगा कि जो बच्चे टारगेट कर रहे हैं और जिनको लगता है टाइम कम है, वो भी इस सेशन को देखने के बाद इमीडिएटली एक्शन लें और प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। Once again congratulation and all the best.
Thank you so much sir, this is all because of you.
Thank you, thank you बेटा, all the best.
Thank you sir.